Hello everyone, welcome to my channel online GS by Diwakar. यहाँ पे देखिए हम लोग GEOGRAPHY OF INDIA का एनसीईआरटी का लेक्चर देख रहे थे, जिसमें टोटल छः लेक्चर हमने एनसीईआरटी का अभी कराया है। ये चैप्टर नंबर टू चल रहा है और चैप्टर नंबर टू का ये आपका लास्ट लेक्चर होगा। चूँकि ये लेक्चर जो एनसीईआरटी के कराए जा रहे हैं, एनसीईआरटी के साथ साथ एक्स्ट्रा जो आपका एनसीईआरटी में मेंशन नहीं है जो चीज़ें, उसको भी मैं यहाँ पे कराते हुए चल रहा हूँ। यानी एनसीईआरटी के साथ साथ आपको ढेर सारे जो और फैक्ट हैं, ठीक है, वो भी आपका यहाँ पे क्लियर होता हुआ चल रहा है। तो यदि आप सारे वीडियोज़ नहीं देख पाए हैं तो आप प्लेलिस्ट में जाइए, या प्लेलिस्ट में नहीं आपको मिल रहा तो आप वीडियो में जाके पीछे देख लीजिएगा, ठीक। इसके अलावा जो ऐप है, ऐप ज़रूर डाउनलोड करिए। ऐप इसलिए मैं बता रहा हूँ क्योंकि वहाँ पे आपको ढेर सारे वीडियोज़, पीडीएफ मिल जाएंगे। इसके अलावा टेस्ट भी वहाँ पे मिल जाएगा। और ऐप का नाम है GS by diwakar, ठीक है। ये आपको कहाँ मिल जाएगा, ये आप सर्च करेंगे प्ले स्टोर में, वहाँ पे मिल जाएगा, ठीक। और इसके अलावा यदि ये जो बैचेज चल रहे हैं उससे जुड़ने के लिए आप इस नंबर पे व्हाट्सअप करेंगे तो वहाँ से आपको जानकारी मिल जाएगी। या ऐप डाउनलोड करिए, स्टोर में भी बैच ऑलरेडी अपलोडेड है, ठीक है, रिकॉर्डेड वीडियो अपलोड है। और इसके अलावा लाइव क्लास भी आपको मिलता रहेगा। इसमें देखिए जो आपका नेट जेआरएफ का बैच चल रहा है दिसंबर को टारगेट करके, और इसके अलावा आपका आरपीएससी का कॉलेज लेक्चरर का बैच भी चल रहा है, टीजीटी पीजीटी का है, झारखंड पीजीटी का बैच चल रहा है। झारखंड का देखिए आप लोगों का एग्ज़ाम डेट जो है ये सितंबर में ही हो सकता है, ठीक है। तो सितंबर में मान लीजिए अभी चूंकि वहाँ पे कुछ कोर्ट में मैटर इन लोगों का पेंडिंग है तो इस वजह से, और काफ़ी वहाँ पे धरना भी अभी चल रहा है, तो इसी वजह से ये एग्ज़ाम आपका कंडक्ट नहीं हो पा रहा है। इसमें भी देखिए हमने काफ़ी सिलेबस आपका कंप्लीट करा दिया है, एक दो यूनिट बचे हैं जिसके पीडीएफ और वीडियो आपको देने हैं, ठीक। और मैक्सिमम का आपका यहाँ पे हो चुका है, यानी एट्टी परसेंट सिलेबस आपका लगभग जो है कंप्लीट हो चुका है। अभी झारखंड हम लोग डिस्कस कर ही रहे हैं। तो ये जानकारी मैं इसलिए दे रहा हूँ क्योंकि आप किसी भी ज्योग्राफी के किसी भी कोर्स की जानकारी चाह रहे हैं तो आपको यहाँ मिल जाएगी। इसके अलावा एकलव्य मॉडल स्कूल का भी आपका कोर्स स्टार्ट होने वाला है, I think बीस से हो जाएगा। और यहाँ पे मैं पूरी एनसीईआरटी आपको पढ़ाऊँगा, ठीक, एकलव्य में। इसके अलावा यहाँ पे प्रैक्टिस सेट कराए जाएंगे। अभी देखिए आपको ये लगेगा कि मैं तो यूट्यूब पे सारा चीज़ फ्री में दे ही रहा हूँ, ठीक। तो ये यूट्यूब पे क्या होगा, लाइव होगा, जो लाइव सेशन में नहीं रहेगा वहाँ पे मिलेगा, और बहुत ही मिनिमम फीस आपकी रखी जाएगी। तो आते हैं हम लोग आज का जो लेक्चर आपका है उसमें द्वीप समूहों के बारे में बात करेंगे। अब द्वीप समूह अपने यहाँ कौन कौन से, अंडमान निकोबार और यानी बंगाल की खाड़ी वाले द्वीप, और आपका कौन सा, अरब सागर में, ठीक है।
यहाँ पर देखिए मेंशन भी वही किया गया है। इसके अलावा एक जो शॉर्ट नोट्स का आपका चल रहा था कि पूरा कोर्स आपका ये कराने के बाद वीडियो का, फिर मैं क्या करता हूँ, एक शॉर्ट नोट्स आपको प्रोवाइड करता हूँ जिसमें पूरा रिवीजन और इसके अलावा एक्स्ट्रा चीज़ें भी शामिल होती हैं। ठीक, तो जो बैचेज चल रहे हैं राजस्थान का भी देखिए आपका आरपीएससी का जो बैच चल रहा है उसमें पहले हम लोगों ने क्या चालू किया, प्रैक्टिकल ही, प्रैक्टिकल पे एमसीक्यू भी आपको कराए गए हैं। इसके अलावा हर एक टॉपिक के प्रैक्टिकल के चाहे स्टैटिक वाले पोर्शन की मैं बात करूं उसका भी देखिए आज अपलोड हो जाएगा स्टैटिक्स में, उसमें आपका पीडीएफ वीडियो और टेस्ट आप लोगों को भेजी जाया गया है। ठीक, तो स्टैटिक्स वाला सबसे टफ पोर्शन जो है वो ज्योग्राफी में स्टैटिक्स का है, जिसमें आपका कार्ल पियर्सन हो गया, स्पीयरमैन का फार्मूला हो गया, आपके समांतर माध्य हैं, माध्यिका है, ठीक है, ये सारी चीज़ें हैं उसमें शामिल की गई हैं, काफ़ी टफ भी है। तो यहाँ पे देखिए द्वीप समूहों की हम लोग बात करें तो दो द्वीप समूह हैं, एक आपका बंगाल की खाड़ी वाला, दूसरा अरब सागर में। बंगाल की खाड़ी में जो द्वीप हैं यहाँ पे लगभग कितने हैं, पाँच सौ बहत्तर। अब देखिए एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये इंपॉर्टेंट है, क्यों? क्योंकि यही आपका डायरेक्ट पूछा गया है पेपर में। इसको थोड़ा सा जूम कर देते हैं, एक एक करके और डिटेल में देखते हैं, क्योंकि ये आपको इसलिए देखिए यहाँ पे मैं हाईलाइट इसीलिए करता हूँ ताकि यदि आप पढ़ते रहें तो इसका नोट्स ज़रूर प्रिपेयर करते हुए चलिए, क्योंकि ये एग्जाम्स में आपका हूबहू पूछे गए हैं। तो पाँच सौ बहत्तर द्वीप है टोटल, ये ध्यान रखिएगा। फाइव सेवन टू कहाँ पे है, बंगाल की खाड़ी में। ये द्वीप, इनका विस्तार देख लीजिए, छः डिग्री उत्तर से चौदह डिग्री उत्तर और नाइन्टी डिग्री ईस्ट से नाइन्टी फोर डिग्री ईस्ट के बीच में। जो ये फाइव सेवन टू टोटल जो आइसलैंड है ये six degree north to six to fourteen degree north और ninety two to ninety four degree east. ठीक है, ये क्या है, ये आपका देशांतर है, ये आपका क्या है, ये अक्षांश है, यानी छः से चौदह डिग्री अक्षांश के बीच और बानवे से लेकर चौरानवे पूर्वी देशांतर के बीच स्थित है। रिची द्वीप समूह और लवरिंथ द्वीप यहाँ के दो प्रमुख द्वीप समूह हैं। चलिए एक ये आपका इंपॉर्टेंट है, देखिए ये आप लोग छोड़ देते हैं, ये एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इंपॉर्टेंट है। यदि आप एकलव्य या नवोदय के बी एस इनको सोच रहे हैं या इसमें आप जॉब की सोच रहे हैं ना, तो ये मान के चलिए कि जो आपका ये है इसको जरूर देखिए एनसीईआरटी पूरा। यहाँ के दो प्रमुख द्वीप समूह ये आपके रिची हैं और लबरिंथ हैं। ठीक है, बंगाल की खाड़ी के द्वीपों को दो श्रेणियों में डिवाइड किया गया है। अब देखिए यहाँ पे एक चीज़ और आपका मेंशन किया गया है, तो बंगाल की खाड़ी के जो द्वीप हैं उनको दो श्रेणियों में डिवाइड करते हैं हम लोग। एक आपका उत्तरी अंडमान हो जाता है, एक आपका उत्तर में अंडमान है, ठीक है, दक्षिण में आपका क्या है, निकोबार है, तो जिसे हम लोग क्या बोलते हैं, अंडमान निकोबार द्वीप समूह।
ठीक है, इन दोनों को सम्मिलित रूप से क्या बोला जाता है? अंडमान निकोबार द्वीप समूह। ठीक है, इसको ध्यान रखिए। अब यहाँ पे देखिए, ये जो पीडीएफ आप लोगों को दिखा रहा हूँ मैं, ये देखिए 2023-24 का है, यानी बहुत ही अपडेटेड आपको यहाँ पे दिखाया जा रहा है। ठीक, ये द्वीप समुद्र में जलमग्न पर्वतों का हिस्सा है। तो ज, जो समुद्र है, ठीक है, यहाँ पे जलमग्न जो पर्वत है, ऊंचे टीले हैं, जो समुद्र के बाहर नहीं दिखते, उन्हें क्या बोला जाता है? उन्हें हम लोग क्या बोलते हैं? गुयोट बोलते हैं, गुयाट बोलते हैं, ठीक है। और यही जब ऊपर दिख जाते हैं तो इन्हें हम लोग द्वीप समूह बोल देते हैं, द्वीप बोल देते हैं। कुछ छोटे द्वीपों की उत्पत्ति ज्वालामुखी से भी जुड़ी हुई है। बैरन आइलैंड नामक भारत का एकमात्र जीवंत ज्वालामुखी भी द्वीप निकोबार द्वीप समूह में स्थित है, ध्यान रखिएगा। बैरन और नारकोंडम दो है। नारकोंडम क्या है? ये डॉर्मेंट ज्वालामुखी, यानी कि इसमें उद्गार नहीं हो रहा है। बैरन आइलैंड ये न केवल भारत का बल्कि पूरे दक्षिण एशिया का एकमात्र जीवंत ज्वालामुखी है। यह द्वीप असंगठित कंकड़ पत्थर और गोलाश्मों से मिलकर बना हुआ है। अब देखिए यहाँ पे सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट यही है, इस द्वीप समूह की मुख्य जो पर्वत चोटियां हैं, ठीक है, इसमें सैडल पीक जो है ये उत्तरी अंडमान का 738 मीटर है, ठीक है। माउंट डियाबोली मध्य अंडमान में 515 है मीटर, सबसे ऊंची जो है वो सैडल पीक है, ठीक। ये पूछा गया डायरेक्ट एग्जाम में कि निम्न में से अंडमान निकोबार द्वीप समूह की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, ठीक। अब सबसे ऊंची चोटी मान लीजिए आपने याद रखा है सैडल पीक है। अब यहाँ से पूछ लेगा कि सैडल पीक जो सबसे ऊंची चोटी है ये किस द्वीप में है या कहाँ पे पड़ता है, तो ये आपका किस में है? नॉर्थ अंडमान में, ठीक। तो अंडमान को तीन पार्टों में डिवाइड किया जाता है, आगे आपको देखने को मिलेगा। ये क्लियर हुआ। माउंट डियोवली कहाँ पे है? मध्य अंडमान में है। माउंट कोयोबी ये कहाँ पे है? दक्षिणी अंडमान में है, ठीक है, 460 मीटर। और माउंट थुइलियर, थुइलर जो है ये ग्रेट निकोबार में 642 मीटर है, ये भी एग्जाम में पूछा गया है, ठीक। माउंट थुइलर, ये आप लोगों का क्लियर हो गया है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आ जाइए। यहाँ पे दिया कि पश्चिमी तट के साथ कुछ प्रवाल निक्षेप तथा खूबसूरत पुलिन है। पुलिन यानी कि बीच है, किनारा है। यहाँ स्थित द्वीपों पर संवहनी वर्षा होती है और भूमध्य रेखीय प्रकार की वनस्पतियां उगती हैं। ये ध्यान रखिएगा। क्यों यहाँ पे संवहनी वर्षा इक्वेटर के पास ही पड़ता है, भूमध्य रेखीय क्यों? क्योंकि इक्वेटोरियल क्लाइमेट यहाँ पे पाई जाती है, इसलिए यहाँ पे इक्वेटोरियल वेजिटेशन भी देखा जाएगा, यानी कि इक्वेटोरियल भूमध्य रेखीय प्रकार की वनस्पति भी उगती है। अरब सागर के द्वीपों में लक्षद्वीप और मिनिकाय शामिल है। अब बंगाल की खाड़ी का हो गया, अभी लक्षद्वीप में ये आपका अरब सागर में आ जाइए। अरब सागर में आपका लक्षद्वीप और मिनिकाय दो द्वीप समूह है। ये द्वीप 80 डिग्री नॉर्थ और 12 डिग्री, ये आपका 8 डिग्री है, ठीक है।
आठ अंश अक्षांश से बारह अक्षांश उत्तरी और सेवेंटी वन ईस्ट से सेवेंटी फोर ईस्ट, ठीक है, के बीच बिखरे हुए। ये ध्यान रखिएगा, एनसीईआरटी भी देखिए गलत लिखती है ना। ये केरल तट से 280 किलोमीटर, यहाँ पे देखिए केरल तट से 280 किलोमीटर से 480 किलोमीटर के लगभग दूरी पे है। पूरा द्वीप जो है ये प्रवाल निक्षेप से बना हुआ। कौन सा द्वीप? जो आपका अरब सागर में है, लक्षद्वीप, ठीक है। ये केरल से लगभग 280 से 480 के आसपास है किलोमीटर में प्रवाल निर्मित है, ये भी पूछा गया है, ठीक। यहाँ पे 36 द्वीप हैं, यदि ध्यान रखिएगा, और इनमें से 11 पर क्या है, मानव आवास पाया जाता है। एक एक लाइन एनसीईआरटी के प्रश्न है, देखिए, ठीक। मिनिकाय सबसे बड़ा द्वीप है जिसका क्षेत्रफल चार सौ तिरपन वर्ग किलोमीटर है। तो लक्षद्वीप में जो मिनिकाय है सबसे बड़ा द्वीप है और पूरा द्वीप समूह जो है टेन डिग्री चैनल द्वारा दो भागों में डिवाइड किया जाता है। अब यहाँ से देखिए एक और प्रश्न क्लियर हुआ कि टेन डिग्री चैनल किसको दो भागों में डिवाइड करता है। ये पूरा द्वीप जो है यहाँ पे है, इसको टेन डिग्री चैनल जो है दो पार्ट में यानी दो भागों में क्या करता है, ये डिवाइड करता है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे कितने पे मानव आवास है, ग्यारह पे, ध्यान रखें ये कहीं कहीं किसी किसी किताब में दस पर केवल लिखा है, तो छत्तीस में ग्यारह पर मानव अधिवास है। अब देखिए गलत भी होगा तब भी आपका एनसीईआरटी क्या करता है, कमीशन जो है इसको मानता है, तो ये आपको ध्यान रखना है इसमें, ठीक। और इसको दो भागों में कौन डिवाइड करता है, ये टेन डिग्री चैनल करता है, जिसमें उत्तर में अमीनी द्वीप और दक्षिण में कनाकोर द्वीप है, ध्यान रखिएगा। ये भी देखिए आपको नया मिलेगा, जैसे उसमें आपका रिची द्वीप था, इसमें देखिए कमीन आ, कमीनी नहीं अमीनी है, ठीक है। यदि आपको नहीं याद रहा है तो आप कमीनी द्वीप करके ध्यान में रखिए, कमीनी और कनाना, ठीक है। तो कनाना से कनानोरे कर लेंगे, कमीनी से अमीनी कर लेंगे, ठीक है। इन दोनों के बीच आपका ये विस्तार है। देखिए छोटे स्तर पे हम लोग बात कर रहे हैं टेन डिग्री का। इस द्वीप समूह पर तूफान निर्मित पुलिन भी हैं जिस पर आबद्ध गुटिकाएं, सीलिंग, गोलास्मिकाएं और गोलास पूर्वी समुद्र तट पर पाए जाते हैं। गोलास गोलास्मिका क्या होती है कि ये कंकड़ पत्थर के टुकड़ों के आकार के अनुसार इनको गोलास, गोलास्मिका, गुंटिका, ठीक है, इस तरह से ये क्या करते हैं, डिवाइड किया जाता है और समुद्र पे इनका निक्षेप भी पाया जाता है। तो ये आपका इतना क्लियर हो गया। अब यहाँ से देखिए कुछ क्वेश्चन दिए गए हैं। अब क्वेश्चन क्या करना, आपको अटेम्प्ट करने हैं। मैं यहाँ पे आपको क्वेश्चन दिखा दूंगा कौन कौन से हैं। ऑब्जेक्टिव वाले तो आपको हंड्रेड परसेंट खुद अटेम्प्ट करने पड़ेंगे। अब देखिए ऑब्जेक्टिव में दिया है, अंडमान और निकोबार को कौन सा जल क्षेत्र अलग करता है, ग्यारह डिग्री, टेन डिग्री, मन्नार की खाड़ी या अंडमान सागर। डोडा बेट्टा चोटी कौन सी पहाड़ी श्रृंखला में स्थित है, नीलगिरी में, अन्नामलाई में, कार्डमम में, नल्लामलाई। देखिए आसान से प्रश्न है। इसके अलावा देखिए ये तीस वर्ड में आपको लिखने के लिए दिया है तो लिख भी सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है।
अब यहाँ पे देखिए एक आपका जो फिगर है उस पर भी लाते हैं आपको, क्योंकि फिगर में ही मैक्सिमम चीज़ें दी गई हैं और जो मार्केट में आपको किताबें मिलेंगी ना, वो सारे क्या करेंगे, इसी फिगर को फॉलो करते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए आपका नीलगिरी पहाड़ी है, ये अन्नामलाई है, यहाँ पे देखिए अनाईमुडी, ये सबसे ऊंची चोटी है, ठीक है। और यहाँ पे देखिए कृष्णा नदी हो गई, ये उत्तरी सरकार तट हो गया, सतमाला पहाड़ी है, काल समय अजंता पहाड़ी, महादेव पहाड़ी, सतपुड़ा हो गया, मैकाल श्रेणी, ठीक है, बघेलखंड पठार है, छोटा नागपुर पठार, रामगढ़ की श्रेणी हो गई, गरजट श्रेणी, ये ध्यान रखिएगा, ये देखिए आपको नया मिलेगा, ठीक है, गरजट श्रेणी मलयगिरी है, और यहाँ पे गारो खासी जयंतिया हो गया। और मैं यहाँ पे बात कर रहा था स्पेशली आपका इनका, किनका, ये आपके लक्षद्वीप और ये अंडमान निकोबार द्वीप समूह का, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये आपका क्या है, ये निकोबार द्वीप समूह, ये अंडमान है, ठीक। यहाँ पे देखिए जो इनको डिवाइड करेगा, ये आपका टेन डिग्री चैनल भी यहाँ पे आपका दिख जाएगा, ठीक है। यहाँ पे भी आपका है ये टेन यहाँ पे हो जाएगा, ये आपका ट्वेल्व है, ये आपका क्या है, एट है, ठीक। और पहाड़ी पर्वत चोटियों को जरूर याद रखिए। अब आते हैं हम लोग किसमें, स्पेशल में आपको वहाँ पे दिखा देते हैं। चलिए आपने अब तक पढ़ा क्या है इसको थोड़ा सा देख लेते हैं। तो जिसमें आपने पूरा भारत का जो है भौतिक भूगोल के अंतर्गत ही आएगा, भौतिक पर्यावरण, चूँकि एनसीईआरटी है आपकी एलेवेंथ क्लास की, ठीक है। इसमें टोटल छः लेक्चर हो चुके हैं, ये सातवां लेक्चर है जिसमें हम लोग द्वीप समूहों को देख रहे हैं। तटों के बारे में आपको देखना हो तो आप पीछे वाला लेक्चर देख लीजिएगा, और जो भी लेक्चर आपको कराए गए हैं उन सारे लेक्चर्स को जरूर देखिए, क्योंकि इसमें बहुत सारी चीज़ें आपको क्या होंगी, नई मिलेंगी, ठीक। जैसे आपको पूछा जाए कि कोरोमंडल जो तट है इसका विकास किस शब्द से हुआ है, ठीक, या यहाँ पे किस वंश के शासकों का शासन था, तो ये चोल शासकों द्वारा इसे जो आपका कोरोमंडल किसका तट है, तमिलनाडु का है, ठीक है। तो तमिलनाडु के तट को कोरोमंडल, क्योंकि वहाँ पे चोलों का शासन था तो चोल मंडलम कहा जाता था, और इसी को अंग्रेजों के द्वारा कोरोमंडल कहा जाने लगा, ठीक है, क्योंकि चोल मंडलम ये आपका चोल मंडलम हो जाएगा। अब इसको क्या करते हैं अंग्रेज, अंग्रेजी में जो है क्या करेंगे, इसको कहेंगे कोरोमंडल या कोरमंडलम, ठीक। तो यहाँ पे ये चीज़ें थी। अब यहाँ पे हम आपको द्वीप समूहों से परिचित कराते हैं, ठीक है। परिचय तो आपको पहले से ही हो गया। द्वीप समूह में आपका एक बंगाल की खाड़ी का है, ठीक, और ये कहाँ का आपका है? अरब सागर का है। ठीक, अरब सागर के द्वीप समूह। तो बंगाल की खाड़ी में जो है ये आपका कौन सा है? अंडमान निकोबार द्वीप समूह है। ये रिवीजन आपका है, ठीक है, अंडमान निकोबार द्वीप समूह है। और इसको यदि हम लोग बात करें तो इसका निर्माण जो है किस काल में हुआ है? टर्शियरी टाइम पीरियड में, क्योंकि ये किसका विस्तार है? अराकान योमा का। अराकान योमा का ये दक्षिणतम विस्तार मानी जाती है, जो हिमालय की ही एक श्रेणी का भाग है, ठीक है, वलित पर्वतों के रूप में इसे हम मान सकते हैं। और यहाँ पे जो टोटल आपके द्वीप हैं पाँच सौ बहत्तर द्वीप हैं, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पे जो अंडमान निकोबार पूरे समूह की सबसे ऊंची चोटी है, ये कौन सी है? सैडल पीक है, ठीक है, सैडल चोटी है। और जो कहाँ पे स्थित है, ये आपका है नॉर्थ अंडमान में। ये सब प्रश्न आपसे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट है। सात सौ अड़तीस मीटर की ऊंचाई है इसकी, ठीक है। एक और आपका जो पूछा जाता है ये है माउंट थुलियर, माउंट थुइलर, ठीक है। ये आपका किस पे है? ये आपका है निकोबार में, यानी ग्रेट निकोबार आप कह सकते हैं, ग्रेट निकोबार में है। और इसकी जो हाइट है ये 642 मीटर के आसपास है। और यहाँ पे एकमात्र जो सक्रिय ज्वालामुखी है इसका नाम है बैरन द्वीप, ठीक है। ये पूरे दक्षिण एशिया का एकमात्र जो है सक्रिय ज्वालामुखी आप कह सकते हैं, ठीक है। चलिए अरब सागर में आ जाइए। अरब सागर में जो द्वीप है ये आपका लक्षद्वीप है। और लक्षद्वीप के बारे में हम लोग बात करें तो ये मुख्य भूमि से लगभग 280 से 480 के आसपास है, ठीक है। और यहाँ पे जो द्वीप है टोटल 36 है, जिसमें 11 पर मानव निवास है, 11 पर जो है मानव निवास यहाँ पे करते हैं। और यदि हम लोग बात करें तो सागर तल से इसकी ऊंचाई लगभग दो मीटर के आसपास ही है, यानी दो मीटर यदि इसीलिए हम लोग बात करें तो ग्लोबल वार्मिंग हुई और समुद्र का जलस्तर ऊंचा उठा तो कई ऐसे द्वीप हैं जो क्या करेंगे, डूब जाएंगे, ठीक। और ये जो आपका द्वीप है इसका निर्माण कैसे हुआ? इसका निर्माण जो आपका लक्षद्वीप चागोस कटक है, सोकोत्रा चागोस एक है, एक आपका है कौन सा, लक्षद्वीप चागोस कटक, ठीक है। इसके ऊपरी प्रवालों पे जो है निक्षेप, ऊपरी भाग पे प्रवालों का निक्षेप हुआ और इसकी वजह से क्या हुआ, आपका लक्षद्वीप का निर्माण हो गया। इसीलिए लक्षद्वीप को हम लोग क्या बोलते हैं, कोरल रीफ्स बोलते हैं, या एटॉल जो इसको बोला जाता है, ठीक है। और इनकी जो आकृति होती है कैसी होती है, घोड़े के नाल के आकार की होती है। जो प्रवाल होते हैं ये उच्च जैव विविधता वाले भी होते हैं, इन्हें जो समुद्री वर्षावन के रूप में भी कहा जाता है, ठीक है।
इतना आप लोगों का क्लियर हो गया। तो ये एक बेसिक जानकारी थी। बेसिक क्या आपका टोटल जो प्रश्न संभावित है यहाँ से आपका मैक्सिमम पूछे जाते हैं। ठीक, तो यहाँ पे इतना ही। Thanks for watching. और ये पूरा जो सेशन चल रहा है ये आपको कैसा लग रहा है, इसमें क्या अपडेट चाहिए आपको, ठीक, वो भी आपको मिलता रहेगा। इसके अलावा ऐप पे जो क्लासेस चल रही हैं उसको यदि आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं इस नंबर पे eight three one eight zero double one two three eight, या इसके अलावा आप G S by Diwakar app download करिए और यहाँ पे जाके जो है स्टोर टैब में जाइए, वहाँ जो है आपको सारे कोर्सेज मिल जाएंगे। ठीक, और कोर्सेज जो आप ओपन करेंगे वहाँ पे बाय now करेगा तो आपको डरना नहीं है, ठीक है, कि तुरंत पेमेंट करना है। आप वहाँ पे जाइए, कंटेंट ऊपर रहेगा, ऊपर में जब आप खोलेंगे ना वहाँ पे कंटेंट दिखेगा, कंटेंट पे क्लिक करिए और सारे जो कंटेंट है उसको आप विजिट करिए। कुछ कंटेंट जो फ्री हैं वो आपको ओपन होकर दिख जाएंगे, जो लॉक्ड हैं वो परचेज करने के बाद आपको दिखेंगे। और इसमें देखिए वैलिडिटी आपकी बहुत टाइम तक हमने कर रखा है। ठीक, जैसे आपका UGC NET course आप परचेज करेंगे एटीन मंथ की वैलिडिटी है। अब इस UGC NET के कोर्स से आपका क्या क्या फ़ायदा है, असिस्टेंट प्रोफेसर के एग्ज़ाम में लगभग 80 से 90 परसेंट सिलेबस आपका यही रहता है। ठीक, तो यहाँ पे इतना ही। Thanks for watching.